हाय गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें फॉर न्यू वीडियोस। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो please like share and comment अपना ज़रूर करना। और यस, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके किसी भी टॉपिक पर जिसमें आपको प्रॉब्लम फेस हो रही है आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगी मैं। आप उसे इंस्टाग्राम पर उसको पिक शेयर कर सकते हैं या फिर यूट्यूब पे कमेंट के जरिए भी बता सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम अपने statistics में chapter 1 को आगे बढ़ाएंगे। statistics में सबसे पहले हमने अपने economics के मीनिंग के बारे में पढ़ा था। आज की इस वीडियो में हम अपने economics के नेचर के बारे में पढ़ने वाले हैं। economics का कैसा नेचर है, लड़ाकू है या खुश मिजाज है या फिर उदास रहने वाला है, तो वो सारी चीज़ें आज हम इसमें देखने वाले हैं। सो गाइस देखो, economics का जो नेचर है ना वो बड़ा ही बिंदास है, यानी कि economics को साइंस और आर्ट कहा जाता है। अब साइंस क्यों कहा जाता है? साइंस देखो दो सेंस में कहा जाता है, एक होता है नेचुरल एंड सोशल साइंस, ठीक है, और एक उसे वो पॉजिटिव साइंस और नॉर्मेटिव साइंस भी कहते हैं। ये दोनों तो बड़े मज़ेदार टॉपिक है जो मैं अभी आपको कराऊंगी। पहले इन दोनों को पकड़ते हैं। साइंस में हमें कहा जाता है कि क्या economics एक नेचुरल साइंस है या सोशल साइंस है। तो देखो सोशल साइंस तो है। सोशल साइंस क्यों है? क्योंकि जैसे सोशल साइंस एक ह्यूमन से रिलेटेड होती है, इसी तरीके से economics भी हमारी ह्यूमन बिहेवियर से रिलेटेड है, इसलिए इसे जो ह्यूमन को स्टडी करते हैं, जैसे कि अभी आप जब economics में माइक्रो economics पढ़ोगे तो आप देखोगे कि उसमें स्टडी करी जाती है एक इंडिविजुअल कस्टमर की, प्रोड्यूसर्स की, डिमांड की, सप्लाई की, है ना, तो इसलिए उसे सोशल साइंस कहा जाता है। हम ये कहते हैं कि जैसे जैसे चीज़ों के प्राइजेस बढ़ते जाते हैं, महंगी होती जाती है चीज़ें, डिमांड कम हो जाती है, और वहीं अगर सेल लग जाए सबसे पहले कस्टमर दौड़े जाते हैं। तो ये क्या है कि हम अपने ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी करते हैं, सो इसलिए सोशल साइंस तो हम अपने economics को कहते हैं। अब नेचुरल किसे कहते हैं? नेचुरल साइंस आप सबको पता है जो नेचर से रिलेटेड है, जो एक आ, आप जानते हो जिसमें नेचुरल लॉज हमारे बन रखे हैं, ग्रेविटी का प्रिंसिपल आपको सबको पता है, है ना। तो उसी तरीके से हमारे economics को भी नेचुरल साइंस कहीं ना कहीं माना जाता है। तो उसके चार फीचर्स हैं नेचुरल साइंस के जो economics में भी पाए जाते हैं। सबसे पहला है सिस्टमेटाइज स्टडी। सिस्टमेटाइज स्टडी यानी कि आपको पता है कि नेचुरल जो भी हमारी साइंस है उसमें सिस्टमेटाइज स्टडी करके हमारी साइंस बनी है, राइट। प्रिंसिपल्स जो बनते हैं वो बड़ी ही स्टडी के बाद बनते हैं। इसी तरीके से हमारे economics में भी गाइज हम लोग प्रॉपर स्टडी करते हैं कंजम्पशन की, प्रोडक्शन की, इन्वेस्टमेंट की, एक्सपेंडिचर की, और किस तरीके से हमारी वेल्थ एंड इनकम की, तो इसलिए इसको सिस्टमेटाइज स्टडी कहा जाता है economics को भी। सेकेंड हम देखते हैं साइंटिफिक लॉ। साइंटिफिक लॉज काफ़ी सारे हैं। इसी तरीके से हमारे economics में भी गाइस काफ़ी सारे लॉज हैं, law of demand, law of supply, और इवन आप बीकॉम वगैरह में देखोगे तो उसमें तो पता ही नहीं कितने सारे लॉज हैं। सो, वो लॉ क्या कहते हैं, वो भी एक तथ्य रखते हैं, एक यानी कि चीज़ रखते हैं आपके सामने कि अगर ऐसा होगा तो ये चीज़ रिजल्ट आएगा, अगर चीज़ महँगी हो गई भाई लोग खरीदना कम कर देंगे, चीज़ सस्ती हो जाएगी लोग दौड़े दौड़े जाएंगे खरीदने के लिए। तो ये क्या है, लॉ है, इसको लॉ ऑफ डिमांड कहा जाता है। सो साइंटिफिक लॉ है, ठीक है। Third, cause and effect relationship create करते हैं, यानी कि जो हमारे economics के लॉ लॉ हैं वो एक scientific cause and effect relationship create करते हैं कि अगर इसके पीछे का ये कारण है, लोगों की इनकम बढ़ जाती है, लोग डिमांड करना बढ़ा देते हैं, लोगों की इनकम कम हो जाती है, डिमांड कम हो जाती है। तो कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप भी हमें अपने लॉज में, प्रिंसिपल्स में देखने को मिलता है। उसके बाद है वेरिफिकेशन ऑफ लॉ, यानी कि आप उसे वेरीफाई कर सकते हो अलग अलग जगह पे। हमारी economics के भी जो लॉ है गाइस, वो आप चाहे मिक्स इकॉनमी है, चाहे सोशलिस्ट है, आप उन सब में उसे अप्लाई करके देख सकते हो, सबका रिजल्ट सेम ही आता है। इनकम बढ़ती है तो लोग चीज़ें खरीदते हैं, प्राइजेस बढ़ने लग जाते हैं तो लोग चीज़ें खरीदना कम कर देते हैं, तो यूनिवर्सल एक तरीके से उसकी एप्लीकेबिलिटी है। लेकिन फिर भी हमारी जो economics है गाइज वो नेचुरल और सोशल साइंस है, बट एग्जैक्टली नेचुरल साइंस नहीं है, ठीक है, एग्जैक्टली नहीं है, बट येस वो साइंस है और सोशल साइंस तो है ही, क्योंकि उसमें हम ह्यूमन बिहेवियर के बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद बात बात करी जाती है गाइज एज एन आर्ट की बात अगर हम करें, ठीक है, तो economics को एज एन आर्ट कहा जाता है। Economics को क्यों आर्ट कहा जाता है? क्योंकि आर्ट का मतलब होता है प्रैक्टिकल एप्लीकेशन। तो जो प्रिंसिपल्स हम साइंस की तरह अपने economics में भी देखते हैं, उन्हीं प्रिंसिपल का एप्लीकेशन हम अपने economics में देखते हैं, यानी कि किस तरीके से लॉ ऑफ डिमांड काम करता है, किस तरीके से हम अपनी इकोनॉमिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट लॉज अडॉप्ट करते हैं, तो वो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हम अपनी economics में भी देखते हैं, तो इसलिए economics को आर्ट भी कहा जाता है, ठीक है। अब मैं साइंस के अंदर का गाइज एक टॉपिक है जिसमें हम कहते हैं कि जो हमारी economics है वो पॉजिटिव साइंस है या नॉर्मेटिव साइंस है। अब ये क्या होती है, देखो ये बड़ा मज़ेदार टॉपिक है, इसके ऊपर अलग से भी वीडियो बनाऊंगी क्योंकि ये माइक्रो economics में भी है। देखो पॉजिटिव साइंस गाइज होती है हमारे पेरेंट्स और नॉर्मेटिव साइंस होती है हमारे रिलेटिव्स। वी भी आना था, ओके। अभी देखो पॉजिटिव साइंस क्या होती है गाइस। पॉजिटिव साइंस का मतलब यानी कि हमारे पेरेंट्स का एक आप एग्जांपल रख के चलो। पॉजिटिव साइंस ये कहती है कि क्या प्रॉब्लम है, what is the problem and how to solve it, कैसे उसे सॉल्व करें, वो economics में हम पढ़ते हैं, ठीक है, कि प्रॉब्लम क्या है और उसे कैसे सॉल्व किया जाना है। पॉपुलेशन बढ़ रही है, उसे कैसे कंट्रोल किया जाए, पॉल्यूशन का लेवल बढ़ रहा है, कैसे कंट्रोल किया जाए, तो ये अगर हम स्टडी कर रहे हैं that is the positive science.
लेकिन नॉर्मेटिव साइंस क्या होती है, जो हमें नॉर्म्स बताते रहते हैं, बस ये होना चाहिए बेटा, 99% आने चाहिए। तो जहाँ पर ये चाहिए वर्ड आ जाता है, जिसे इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, what out to be, out बोला जाता है ना चाहिए को, आपके तो what should be, आपको तो इतने मार्क्स आने चाहिए, आप तो, आपको तो सीए करना चाहिए, आपको तो ये करना चाहिए। तो जहाँ पे लोग आपको राय देने लग जाएं, ये जो नॉर्मेटिव साइंस होती है ये हमारे बिल्कुल रिश्तेदारों की तरह जो हमें ये बताती है ये करना चाहिए, इकोनॉमी में हमें ये करना चाहिए, इकोनॉमी में हमें वो करना चाहिए, तो ये यानी कि नॉर्मेटिव साइंस है, हमारे रिलेटिव्स है। और पॉजिटिव साइंस कौन सी है, जो हमारे पेरेंट्स हैं, जो हमें बताते हैं कि क्या प्रॉब्लम है और उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। पॉजिटिव साइंस जो होती है वो जजमेंटल नहीं होती है, नॉर्मेटिव साइंस जजमेंटल होती है। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रही हूँ गाइस, आप अपने बुक में डिफरेंस उठा के देखना, ये इनकी खासियत है, तभी मैंने इनको पेरेंट्स और रिलेटिव का दर्जा दे रखा है। सो, ये आपकी साइंस को, हम अपनी economics को साइंस के रूप में जब पढ़ते हैं तो उसे पॉजिटिव साइंस भी कहते हैं और नॉर्मेटिव साइंस भी कहते हैं। यानी कि economics में हम अपनी प्रॉब्लम्स को, इकोनॉमी की प्रॉब्लम को क्या है, कैसे है, उसे सॉल्व कैसे कर सकते हैं, इसकी स्टडी भी करते हैं। और हम ये भी देखते हैं कि भाई क्या होना चाहिए। तो ये चाहिए वाले हमारे रिलेटिव्स हैं जो जजमेंटल होते हैं, जो किसी बेस पर अपना डिसीज़न नहीं सुनाते हैं, बस सुना देते हैं क्योंकि उनका मन करता है। लेकिन ये जो है इनको आप वेरीफाई कर सकते हो क्योंकि ये किसी बेस पर डिसीज़न सुनाते हैं। अगर आपके पेरेंट्स आपके लिए कभी कोई डिसीज़न लेते हैं तो क्योंकि वो आपके बारे में जानते हैं तभी वो ये डिसीज़न ले रहे हैं, राइट। लेकिन ये नहीं जानते, तो इसलिए इसे पॉजिटिव एंड नॉर्मेटिव साइंस भी कहा जाता है हमारी economics को। इसके ऊपर गाइस अलग से एक मज़ेदार वीडियो बनने वाली है, तो उसे भी ज़रूर देखिएगा। और ये था गाइस nature of economics, जिसमें आपको ये पता चलता है क्या-क्या कि हमारी एग्जैक्ट साइंस तो नहीं है economics, लेकिन ये सोशल साइंस है, नेच-, नेचर, नेचुरल साइंस की तरह एग्जैक्ट नहीं है बट सोशल साइंस है। हमारी economics आर्ट भी है, हमारी economics पॉजिटिव एंड नॉर्मेटिव भी है। तो ये चीज़ आज की इस वीडियो में हमने पढ़ी। I hope आप लोगों को समझ आई होगी। और अगर अभी भी आपके कोई डाउट है तो आप मेरे से यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। Thank you.